नमस्ते मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ganit academy engineering में। तो आज के वीडियो सेशन में हम Daily Practice Problem 7 देखने वाले हैं, जो कि Digital Electronics के adder टॉपिक से लिया हुआ है। ठीक है, तो वीडियो सेशन को स्टार्ट करने के पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ऐसे ही और प्रॉब्लम्स के लिए आप मेरे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं ये लिंक से, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। और ऐसे ही और वीडियोस के सोल्यूशन के लिए आप मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिए, और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो Like एंड Share जरूर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का प्रॉब्लम। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, 16 bit ripple carry adder is realized using 16 identical full adder as shown in the figure. The carry propagation delay of each full adder is 12 nanosecond and the sum propagation delay of each full adder is 15 nanosecond. The worst case delay of this 16 bit adder will be. तो सबसे पहले यहाँ थोड़ा Concept समझते हैं कि Carry Propagation Delay क्या होता है, Sum Propagation Delay क्या होता है। तो देखिए, ये एक मेरा full adder है। तो एक सिंगल full adder दो 1 बिट के नंबर को ऐड करता है और उसके लिए कैरी आउट जनरेट करता है और सम आउट जनरेट करता है। तो यहाँ पे मेरा सी इन भी रहता है, ठीक है, कैरी इन भी रहता है। तो यूजुअली क्या होता है, यहाँ पे मेरा कैरी इन और दो इनपुट बिट्स और होते हैं। ठीक है, तो अब क्या होता है कि ये अलग-अलग टाइम पे कैरी आउट जनरेट होता है और सम आउट जनरेट होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो सम जनरेट होता है उसको हम Sum Propagation Delay बोलते हैं, और जो कैरी जनरेट होता है उसको हम Carry Propagation Delay। तो यहाँ पे देखो, ये जो full adder 1 है इसके पास ऑलरेडी ये जो इनपुट्स है ना, A naught, B naught, A one, B one, A two, B two, A three, B three, ये सब टी इक्वल टू जीरो पे अप्लाई रहता है। ठीक है, लेकिन ये जो सबसीक्वेंट adders है ना, full A one, full adder two, full adder three, ये वेट करते हैं अपने कैरी इन के लिए। अगर ये सी इन जीरो है, ये C in one, C in two, C in three, तो देखो ये जो है इसका कंप्लीट इनपुट कब होगा, जब सी इन वन आ जाएगा। तो यहाँ पे ये बेसिकली जो कैरी है ये प्रोपोगेट कर रहा है अपने डीले को, इसी को हम Carry Propagation Delay बोलते हैं। अब एज्यूम कर लो कि यहाँ पे मैं क्या बोलूं, जो सी इन है that is greater than C S O, मतलब Carry Propagation Delay, T C in is greater than T S O, मतलब Carry Propagation Delay is greater than Sum Propagation Delay। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो सम प्रोपोगेशन ये तो जनरेट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे इसको कंप्लीट इनपुट कब मिलेगा, टी सी इन में मिलेगा। ठीक है, वैसे ही यहाँ पे देखो ये सम प्रोपोगेशन जो है टी सी इन पे मिला, तो यहाँ पे जो आउटपुट सम आएगा ये कब आएगा, T S O plus टी सी इन, क्यों? क्योंकि इसका अपना सम Propagation Delay है। या तो ऐसे छोड़ दो, चलो हम लोग क्या करते हैं, ऐसे समझ में ना आए, थोड़ा कम आए, हम क्या करेंगे यहाँ पे, चलो न्यूमेरिक वैल्यूज ले लेते हैं, ठीक है, न्यूमेरिक वैल्यूज। तो t इक्वल टू जीरो पे मैंने ये सारे बिट्स अप्लाई किए, इनपुट बिट्स अप्लाई कर दिए, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मेरे से मिस्टेक हुआ है डायग्राम बनाने में, इसको मैं थोड़ा इधर कर देता हूँ, ठीक है। ये जितने भी B three, B two, B one है ना, ये सब देखो एकदम इधर इधर लग गए हैं सी इन में, तो ये थोड़ा सा अजीब दिख रहा होगा आप लोगों को। इनको इधर कर दिया मैंने। अब मैं क्या बोल रहा हूं कि Carry Propagation Delay जो है ना, ये अज्यूम कर लो टू नैनो सेकेंड का है, और सम Propagation Delay जो है ये वन नैनो सेकेंड। तो अब क्या होगा, t इक्वल टू जीरो पे ये A three B three A two B two A one B one A naught B naught दिया है। अब मैं क्या बोल रहा हूं यहाँ पे Worst Case Delay, यहाँ पे भी दिया हुआ है worst case delay. Worst case delay मतलब क्या, सारे के सारे full adders में डिले हो ही रहा है, मतलब ऐसे इनपुट्स मैंने दिए हैं यहाँ पे जिसकी वजह से आउटपुट में ट्रांजिशन आ रहा है, ठीक है। तो अब अगर ये बात है तो देखो ये एस नॉट जो है कितने देर बाद जनरेट होगा, अगर मैं t इक्वल टू जीरो पे सारे इनपुट्स देता हूं तो आफ्टर वन नैनो सेकेंड। ये सी आउट जनरेट कब होगा, it will be generated after two nano second. मतलब ये full adder वन को अपना कंप्लीट इनपुट कितने नैनो सेकेंड बाद मिला, टू नैनो सेकेंड। तो ये जो एस वन है इसको कितना लगेगा, टू नैनो सेकेंड्स में, तो इसके सारे इनपुट है तो इसमें और वन नैनो सेकेंड लगेगा, मतलब इसको थ्री नैनो सेकेंड लगे। और ये सी आउट कितने देर बाद जनरेट होगा, जब इसके सारे इनपुट कंप्लीट हुए, मतलब A one B one C in one, तो यहां पे ये लग जाएगा इसको कितना, फोर नैनो सेकेंड। चलो आगे बढ़ते हैं, तो देखें हमने क्या कि full adder टू को अपना complete set of input A two B two और C in two four nano second में मिला, मतलब एस टू कब आएगा मेरे पास, फाइव नैनो सेकेंड पे। और ये सी आउट कितने देर बाद आएगा, फोर नैनो सेकेंड के और टू नैनो सेकेंड बाद, मतलब सिक्स नैनो सेकेंड, ठीक है। तो यहां पे पूरा A three B three C in three कब रेडी हो गया, सिक्स नैनो सेकेंड पे, तो ये सेवन नैनो सेकेंड पे आया। और ये वाला जो है ये मेरा कब आएगा, ये एट नैनो सेकेंड पे। तो अगर मुझे यहां पे Formula को जनरलाइज करना है, ठीक है, जनरलाइज करना है, तो Worst Case Propagation Delay, जब भी ये केस होता है कि carry propagation delay is greater than sum propagation delay, तो यहां पे n into carry propagation delay होता है। तो यहां पे देखो n कितना था, फोर है, n मतलब number of adders, carry propagation delay कितना था यहां पे टू नैनो सेकेंड, तो देखो एट नैनो सेकेंड बाद मेरे सारे के सारे इनपुट आउटपुट जनरेट हो जाएंगे। ये सी आउट एक आउटपुट है, S three S two S one S naught, ये सारे जनरेट हो गए, ठीक है।
अब मैं उल्टा केस ले लेता हूं। क्या उल्टा केस? कि Carry Propagation Delay को मैं वन नैनो सेकेंड लेता हूं और Sum Propagation Delay को मैं टू नैनो सेकेंड लेता हूं, ठीक है। तो अब देखो क्या होता है। तो यहां पे जो इनपुट्स है ये मेरे देखो, मैंने फिर से वही t इक्वल टू जीरो पे दिया, तो ये वाला सम आउट कितने देर बाद जनरेट होगा, टू नैनो सेकेंड बाद। लेकिन जब तक मैं ये टू नैनो सेकेंड में जनरेट हो रहा था, सी आउट जनरेट हो चुका है। तो यहां पे कंप्लीट सेट ऑफ इनपुट कब मिलेगा इसको, एफ ए वन को, ए वन बी वन तो t इक्वल टू जीरो पे ही अप्लाइड है, लेकिन ये सी इन वन, वन नैनो सेकेंड पे ही आ गया है। तो ये यहां पे कब जनरेट होगा, वन प्लस टू, मतलब यहां पे इसको लग जाएगा कितना, थ्री नैनो सेकेंड बाद ये जनरेट होगा, लेकिन ये जो है टू नैनो सेकेंड में ही जनरेट होकर रेडी हो जाएगा। तो यहां पे देखो ये सारे के सारे इनपुट टू नैनो सेकेंड में आ गए। तो यहां पे ये जो आया ये फोर नैनो सेकेंड पे रेडी होगा, लेकिन ये वाला थ्री नैनो सेकेंड में रेडी हो जाएगा। तो थ्री नैनो सेकेंड में मेरे पास यहां पे क्या हुआ, सारे इनपुट full adder थ्री का जनरेट हो गया। तो अब यहां पे इसको जो सम को कितना देर लगेगा, three plus two five nano second, लेकिन ये जो है ये फोर नैनो सेकेंड में रेडी हो जाएगा। तो अब जब carry propagation delay is less than sum propagation delay होता है, तो Worst Case Delay का अब जो Formula होता है it is n minus one into carry propagation delay plus sum propagation delay. देखो Formula समझा दूंगा कहां से आया क्यों आया, पहले Formula में पुट करके देखो। तो एन फोर है यहाँ पे, तो थ्री इंटू यहाँ पे कितना लिया था मैंने carry propagation delay one, sum propagation delay देखो two nano second which is equal to five nano second. तो पूरा का पूरा जो आउटपुट सेट है ये C out S three S two S one S naught देखो फाइव नैनो सेकेंड में। अब ऐसा क्यों हुआ, तो देखो यहां तक जब मैं काम किया तो ये जब तक मैं सी आउट जनरेट हुआ और इसका ये वाला आउटपुट जनरेट हुआ सी आउट, तब तक मैं ये S two S one S naught सब जनरेट हो गए। लेकिन ये एस थ्री वाला जो लास्ट स्टेज में देखो यहां से यहां तक बेसिकली मैं कैरी के लिए वेट कर रहा था, लेकिन ये लास्ट स्टेज में मेरा कैरी पहले जनरेट हो जाता है, मेरे को सम के लिए वेट करना होता है, इसीलिए लास्ट स्टेज में Sum Propagation Delay सिग्निफिकेंट होता है और उससे पहले तक के जितने भी स्टेज है वहां पे Carry Propagation Delay सिग्निफिकेंट होता है। इसीलिए n minus one into C P D plus S P D यहां पे हमारा Formula बन गया। तो इसी में अगर मैं ले लूं तो यहां पे देखो Carry Propagation Delay कितना दिया हुआ है मेरे पास, twelve nano second, sum propagation delay fifteen nano second, मतलब हमारे Formula के हिसाब से S P D is greater than C P D, तो worst case propagation delay is equal to n minus one into C P D plus S P D. तो ये कितना है यहाँ पे सिक्सटीन बिट, मतलब fifteen into carry propagation delay is twelve plus fifteen, तो फिफ्टीन टू वन एट्टी ये आ गया वन नाइंटी फाइव नैनो सेकेंड आप इस प्रश्न का उत्तर।
195 nanosecond is the answer to this question. ठीक है, तो ये क्वेश्चन का कंसेप्ट यही था, मैंने यहाँ पे पूरा आप लोगों को बताया है। इसी पे बेस्ड और एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है अभी तक जो कि गेट का ही प्रश्न है, तो वो मैं नेक्स्ट सेशन में आप लोगों के लिए लेके आऊंगा। ठीक है, तो आशा करता हूं आज का सेशन आप लोगों को अच्छा लगा। अगर अच्छा लगे तो please like and share video को जरूर कीजिए और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में। धन्यवाद।